अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to my channel. आज मैं आप लोगों के साथ ये लेस डिज़ाइन शेयर करने वाली हूँ, एक ब्यूटीफुल सी बीड्स lace डिज़ाइन। इसे मैंने सिल्क थ्रेड से बनाया है, इसे sleeves पर मैंने बनाया है। सो, मैंने सोचा आप लोगों के साथ भी शेयर करते हैं। एक मैंने sleeves यहाँ पर बना ली है, एक और हम बनाएंगे, वो मैं फुल ट्यूटोरियल आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। सो, अगर आप मुझे फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो मेक श्योर आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है, फिर बेल नोटिफिकेशन ऑन कर देनी है ताकि मैं जब न्यू वीडियो डालूँ तो आप लोगों को उसकी नोटिफिकेशन मिल सके। सो, चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैंने ये सिल्क थ्रेड लिया है, इसमें मैंने कुछ मोती डाल दिए हैं और नीडल मैंने यहाँ ली है seven number zero point nine five M M की। सबसे पहले हम फिंगर पर धागा फोल्ड करके स्लिप नट ले लेंगे। स्लिप नट लेने के बाद sleeves के फ्रंट साइड से हमें अटैच करना है। अब आप देखोगे कि यहाँ पर ये डबल सिलाई है क्योंकि अस्तर वाला टॉप है, तो हमें क्या करना है, यहाँ से अगर आपको सिंगल सिलाई मिलती है, सिंगल कपड़ा मिलता है तो ठीक है, वरना आपको फिर टेलर से करवाना होगा। ये देखिए, अगर जाड़े कपड़े में आप नीडल डालोगे तो नहीं जाएगी, तो हमें यहाँ पर सिंगल कपड़ा उठाना है इस तरीके से। अब हम लेंगे टू चैन, फिर थोड़े गैप पर अटैच, फिर से टू चैन, फिर थोड़े गैप पर अटैच, फिर टू चैन, फिर थोड़े गैप पर अटैच। और पहले हम ये पूरी बेस लाइन बना लेंगे। ये है हमारी base line. Two chain attach लेते हुए हम ये पूरे राउंड पर बना लेंगे। ये देखिए हमारी ये लाइन पूरी कंप्लीट हो गई है। हमने टू चेन अटैच लेते हुए ये पूरी लाइन कंप्लीट कर ली है। अब लास्ट में हमें क्या करना है, फिर से टू चेन लेना है, यहाँ पर जो गैप बचा है और जहाँ से हमने स्टार्ट किया था उस अटैच में हम नीडल डालेंगे इस तरीके से, और यहाँ पर हम इसके ऊपर अटैच कर लेंगे। अब हम लेंगे total four chain, one two three four, इस तरीके से। फिर नीडल पर धागा फोल्ड करके ये जो अटैच है इसके ऊपर डबल Crochet बना लेंगे इस तरीके से।
फिर लेंगे टू चैन, फिर ये टू चैन का गैप छोड़कर ये जो अटैच है इसके ऊपर हम डबल Crochet बना लेंगे। फिर टू चैन लेंगे, दो चैन का गैप छोड़कर अटैच के ऊपर डबल Crochet बनाएंगे। फिर टू चैन लेंगे, गैप छोड़ देंगे और इसके ऊपर डबल Crochet बनाएंगे। और ऐसे ही हम ये पूरी लाइन कंप्लीट करेंगे। टू चैन लेना है और टू चैन का गैप छोड़कर अटैच के ऊपर डबल Crochet लेते जाना है। ये लाइन भी हमारी कंप्लीट हो गई। अब लास्ट में हमें क्या करना है, टू चैन लेनी है और यहाँ पर टू चैन छोड़कर थर्ड चैन के गैप में अटैच कर लेना है इस तरीके से। और ये अब हमारी फर्स्ट लाइन पूरी कंप्लीट हो गई। अब हम सेकंड लाइन यहीं से स्टार्ट करेंगे। फाइव चैन ले लेंगे, one two three, three chain as a double crochet काम करेगी जैसे यहाँ पर हमने बनाया था, और टू चैन आगे बढ़ने के लिए। और ये जो डबल Crochet है इसके ऊपर हम फिर से डबल Crochet बना लेंगे इस तरीके से। फिर लेंगे हम टू चैन, फिर इस गैप में डबल Crochet के ऊपर डबल Crochet बना लेंगे। फिर टू चैन लेंगे, फिर इस डबल Crochet के ऊपर डबल Crochet बना लेंगे। ऐसे ही हम ये भी लाइन कंप्लीट करके आपको बताते हैं। ये देखिए, ये सेकेंड लाइन भी हमारी कंप्लीट हो गई है। और अब हम सेम ऐसे ही टू चैन लेंगे और यहाँ पर one two and three third chain के गैप में अटैच कर लेंगे। नीडल डालेंगे, धागा लेते हुए बाहर आएंगे और इस धागे में से भी बाहर आ जाएंगे। और ये हमारी लाइन पूरी कंप्लीट हो गई। अब हम ऐसे ही फिर थर्ड लाइन स्टार्ट करेंगे। फाइव चैन लेंगे और इस डबल Crochet के ऊपर डबल Crochet लेंगे।
फिर टू चैन लेंगे, फिर यहाँ पर अटैच सॉरी डबल Crochet के ऊपर डबल Crochet, फिर टू चैन, फिर डबल Crochet के ऊपर डबल Crochet, और ऐसे ही हम ये लाइन भी कंप्लीट करेंगे। उसके बाद में एक और लाइन बना लेंगे। टोटल हमें फोर लाइंस बनानी है जैसे हमने इसमें बनाया है। ये देखें, one two three and four. Four lines complete करने के बाद अब मैं आपको बताती हूँ। ये थर्ड लाइन हमारी स्टार्ट हो गई है। थर्ड लाइन भी हम ऐसे ही एंड करेंगे जैसे सेकंड को किया है। फिर फोर्थ लाइन स्टार्ट करेंगे, फोर्थ लाइन भी वैसे ही एंड करेंगे। अब मैं आपको चार लाइन इसकी बनाकर बताती हूँ। ये देखिए हमारी यहाँ पर फोर लाइंस कंप्लीट हो गई है, one two three and four. जब ये हमारी फोर लाइंस कंप्लीट हो जाए अब हम आगे की डिज़ाइन स्टार्ट करेंगे। थ्री चैन ले लेंगे आगे बढ़ने के लिए, one two three. Three chain लेकर एक गैप ये वाला स्किप कर देंगे और नेक्स्ट गैप में अटैच करेंगे। ये एक बॉक्स है वो स्किप हो गया, नेक्स्ट इसमें अटैच। फिर थ्री चैन लेंगे, वन टू थ्री, फिर नेक्स्ट गैप में अटैच करेंगे। ये दो गैप हमारे पास बन गए। अब हम लेंगे डबल Crochet, ये एक गैप स्किप कर देंगे और नेक्स्ट गैप में लेंगे एट टाइम्स आठ बार double crochet, one two three four five six seven eight. आठ बार हमने डबल Crochet ले लिया। फिर ये गैप स्किप होकर नेक्स्ट गैप में अटैच, इस तरीके से। अब हम लेंगे three chain, one two three. Three chain लेकर ये जो डबल Crochet है ये वाला नहीं, ये एक गैप छोड़कर उसके बाद वाले डबल Crochet के ऊपर अटैच कर लेंगे।
इस तरीके से। अब हम लेंगे वन चैन, टर्न ले लेंगे। अब यहाँ पर one two three four five six seven eight, eight gaps आपको दिख रहे हैं। इन सब में हम वन चैन लेकर वन टाइम डबल Crochet लेंगे। अब हमने वन चैन ले ली टर्न लेने के लिए। अब हम डायरेक्टली इस गैप में वन टाइम डबल Crochet ले लेंगे। फिर लेंगे वन चैन, नेक्स्ट गैप में वन टाइम डबल Crochet, फिर लेंगे वन चैन, फिर नेक्स्ट गैप में वन टाइम डबल Crochet, फिर one chain, one time double crochet. ऐसे ही हम पूरे एट डबल Crochet के ऊपर एट डबल Crochet बना लेंगे। One chain, one time double crochet, फिर one chain, one time double crochet, then one chain, one time double crochet, one chain and last one time double crochet. Yes, अब हमने यहाँ पर स्टार्ट में आपने देखा थ्री चेन अटैच के दो गैप हमने बनाए थे, उसके फर्स्ट चेन के गैप में हम अटैच कर लेंगे इस तरीके से। सॉरी, वन चेन भी लास्ट में लेकर फिर अटैच करेंगे। यस, स्टार्ट में भी हमने यहाँ पर आगे बढ़ने के लिए वन चेन ली थी और एंड करते वक्त भी हमने वन चेन लिया है। फिर हम थ्री चेन लेंगे, इस फर्स्ट गैप में अटैच करेंगे। अब टू चेन लेकर आगे बढ़ेंगे। यहाँ पर हमने वन चेन लिया था, नेक्स्ट लाइन में हम सॉरी वन चेन लेंगे और फिर मोती अटैच करेंगे। वन चेन ही लेकर हम टर्न ले लेंगे। अगर आपको मोती अटैच नहीं करना है तब आपने टू चेन लेनी है। अब वन चेन लेकर मैंने टर्न ले लिया, यहाँ पर टू चेन नहीं लेना है, वन चेन ही लेना है। अगर आपको मोती नहीं लगाना है तब आपने टू चेन लेना होगा। अब हम मोती पास कर लेते हैं।
ये देखें, वन चैन, फिर यहाँ पर ये मोती लगेगा ऐसे। नीडल के नीचे आपको मोती को पकड़ना है, यहाँ पर अटैच कर लेना है। Then one चैन लेनी है और डबल Crochet के ऊपर डबल Crochet बना लेना है इस तरीके से। फिर वन चैन लेंगे, फिर एक मोती पास करेंगे, मोती को अटैच कर लेंगे, फिर वन चैन लेंगे, फिर डबल Crochet के ऊपर डबल Crochet बना लेंगे इस तरीके से। फिर वन चैन लेंगे, फिर एक मोती पास करेंगे, फिर वन चैन और डबल Crochet के ऊपर डबल Crochet. ऐसे ही हम एट टाइम्स एट मोती लगा लेंगे। वन चैन लेंगे, मोती पास करेंगे, अटैच कर लेंगे, फिर वन चैन लेंगे और डबल Crochet के ऊपर डबल Crochet बना लेंगे। फिर वन चैन लेंगे, मोती पास करेंगे, अटैच करेंगे, then one चैन लेंगे और डबल Crochet पर डबल Crochet बना लेंगे। वन चैन, मोती को अटैच कर लिया, फिर वन चैन लेंगे और डबल Crochet बना लेंगे। वन चैन लेंगे, मोती अटैच करेंगे, फिर वन चैन लेंगे और डबल Crochet बना लेंगे। वन चैन ले लिया, मोती पास कर लेते, फिर अटैच कर लेंगे एंड वन चैन लेकर डबल Crochet बना लेंगे। और ये हमारा फर्स्ट राउंड कंप्लीट हो गया, सॉरी लास्ट राउंड कंप्लीट हो गया। ये फाइनल लुक इसका। अब हमें क्या करना है, यहाँ पर जो हमने डबल थ्री चैन का अटैच लिया था ना, इसके क्रॉस में हमें डबल क्रोचेट लेना है। मैं आपको बताती हूँ, ये जो आप बनाओगे ना तो आपको दिखेगा ये थ्री चैन का जो लास्ट अटैच है ना, इसके गैप में हमें डबल क्रोचेट लेना है इस तरीके से। और अब इस डबल क्रोचेट को हमें इस गैप में, फर्स्ट गैप में जहाँ पर ये एंड हो रहा है, जहाँ तक ये झुक रहा है, उसी गैप में अटैच कर लेना है। अगर आपकी स्टिच बड़ी आती है और आप इस गैप में आते हो तो इस गैप में अटैच कर लेना। और ये देखें, ये हमारा फर्स्ट राउंड बिल्कुल कंप्लीट है और इसका लुक कितना प्यारा लग रहा है। ऐसे ही हम नेक्स्ट राउंड कंटिन्यू फॉलो करेंगे। मैं आपको थोड़ा दिखा देती हूँ। थ्री चैन लेंगे, अब इस गैप में अटैच कर लेंगे, फिर थ्री चैन लेंगे, ये गैप छोड़कर इस गैप में अटैच कर लेंगे। अच्छा, वैसे एक बार मैं ये भी आपको बता दूं कि ये थ्री चैन अटैच का क्या पंगा है। अब आप बोलोगे कि कभी आप गैप छोड़ते हो कभी नहीं छोड़ते हो, तो क्या होता है कि जहां तक हमारी चैन पहुंच रही है वहां पर हमें अटैच करना होता है। ऐसे नहीं है कि अब हम ये गैप छोड़कर एक गैप में अटैच करना है तो नहीं भी पहुंच रही है तो खींच खींच कर आप बना रहे हो, उसमें फिनिशिंग नहीं आएगी। जहां तक आपकी स्टिच पहुंचती है और आपको लगता है कि आपको अटैच करना है तो उसी जगह पर आपको अटैच कर लेना है। अगर आप डबल क्रोचेट के ऊपर पहुंच रहे हो तो आपको वहीं पर अटैच करना है, गैप की तरफ पहुंच रहे हैं तो वहीं पर अटैच कर ले। और ऐसे ही हम सेकेंड राउंड कंटिन्यू फॉलो करेंगे। दो गैप हमने यहाँ पर स्टार्ट में भी बनाए थे, उसके बाद हमने एक गैप छोड़कर ही नेक्स्ट गैप में एट टाइम्स डबल क्रोचेट बना लिया था। वन टू थ्री। अब हमें मोती की ज़रूरत नहीं होती है तो उन्हें साइड पर कर देना, क्योंकि वो बीच बीच में फिर आते हैं और स्पीड में बन नहीं पाता है। One two three four five six seven and eight, आठ डबल क्रोचेट हमने ले लिए। अब ये गैप छोड़कर ही नेक्स्ट गैप में हम अटैच करेंगे इस तरीके से। फिर थ्री चेन लेंगे और आगे बढ़ेंगे, वन टू एंड थ्री। अब थ्री चेन अगर यहीं पर पहुंच रहा है तो मैं यहीं पर अटैच कर रही हूँ, ये देखें। अब हम लेंगे वन चेन एंड टर्न। अब वन चेन हमने ले ली है इसलिए डायरेक्टली डबल क्रोचेट। अगर आप डायरेक्ट टर्न करोगे तो पहले वन चेन ले लेना, फिर फर्स्ट गैप में one time double crochet, then one chain and then double crochet, फिर वन चेन लेंगे, फिर वन टाइम डबल क्रोचेट लेंगे, फिर वन चेन लेंगे, one time double crochet, one chain, one double crochet. ऐसे आठ डबल क्रोचेट के ऊपर one chain one double crochet लेते हुए राउंड कंप्लीट करेंगे।
One chain and one double crochet. फिर हमने यहाँ पर जो अटैच गैप, दो गैप बनाए थे उसमें से फर्स्ट में हमें अटैच करना है, लेकिन लास्ट में भी हम वन चैन लेकर ही अटैच करेंगे। अब आगे बढ़ने के लिए हमने फिर से थ्री चैन ले लेनी है, इस गैप में अटैच कर लेना है और वन चैन लेकर टर्न लेना है। अगर आपको मोती डालने हैं तो वन चैन लेकर टर्न ले, अदरवाइज टू चैन लेकर आपको डबल क्रोचेट बनाते जाना है। अब हमारा ये सेकेंड राउंड भी कंप्लीट हो गया। अब थर्ड एंड लास्ट राउंड हम मोती वाला बनाएंगे। वन चैन लेंगे, यहाँ पर मोती पास कर लेंगे और अटैच कर लेंगे, फिर एक चैन लेंगे और फर्स्ट डबल क्रोचेट के ऊपर डबल क्रोचेट बना लेंगे। फिर ऐसे ही हम ये पूरा राउंड कंप्लीट करेंगे। सो, यही इसका लुक है फाइनल, और मैं आपको पूरा राउंड कंप्लीट करके एक बार बताती हूँ। ये पूरा राउंड आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा इस राउंड में, इसलिए मैं ये पूरा एक्सप्लेन नहीं कर रही हूँ क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी। सो आप ऐसे ही कंटिन्यू फॉलो कर लेना। ये देखिए गाइस, ये है इसका फाइनल लुक। I hope कि आप लोगों को ये लेस डिज़ाइन समझ में आई है और अच्छी भी लगी है। समझ में आई है अगर अच्छे से तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। कमेंट करके बताएं कि आप लोगों को ये लेस डिज़ाइन कैसी लगी। और मेरा एक और चैनल है यूट्यूब पर बी नेचुरल सीक्रेट्स, जहां पर वीकली गिव अवे चल रहा है। उस वीडियो की लिंक भी मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, सो चेक ज़रूर कर लेना। और इंस्टाग्राम पर मुझे डी एम करना, अगर आप ये लेस डिज़ाइन बनाते हैं तो मुझे उसकी फ़ोटो भेजना, मैं ज़रूर आप लोगों को टैग करूँगी। और ये देखें इसका लुक कितना प्यारा लग रहा है। I hope कि ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी है और आप लोगों के लिए हेल्पफुल है। सो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इंशाअल्लाह। अपनी दुआओं में याद रखेगा। अल्लाह हाफिज़, बाय गाइस।